उत्तरी दिल्ली के बुराड़ी में नाबालिग की चोर समझकर पिटाई करने के मामले में पुलिस ने आरोपी विनोद को गिरफ्तार कर लिया है, जो कि वारदात के बाद से ही फरार चल रहा था। दरअसल जन्माष्टमी की रात बुराड़ी थाना इलाके में तीन से चार लोगों ने 16 साल के एक लड़के की चोर समझकर बुरी तरीके से पिटाई की थी, जिसका वीडियो भी वायरल हुआ था। आसपास के लोगों ने उन लोगों को मारपीट करने से रोकने की कोशिश भी की, लेकिन आरोपियों ने किसी की ना सुनते हुए नाबालिग लड़के की बुरी तरीके से पिटाई कर दी, जिसके चलते अभी भी 16 साल का नाबालिग अस्पताल में आईसीयू में भर्ती है। पुलिस ने इस मामले को सुलझाने और आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छह अलग-अलग टीमें बनाई। टेक्निकल सर्विलांस के आधार पर लगातार आरोपी की लोकेशन ट्रेस करते हुए कई जगहों पर छापा भी मारा गया, लेकिन पुलिस को कामयाबी नहीं मिली। गुरुवार देर रात पुलिस को टेक्निकल सर्विलांस के आधार पर जानकारी मिली कि आरोपी अपने घर के पास पहुंचने वाला है और साथ ही गुप्त सूचना के आधार पर विनोद को उसके घर के पास से ही पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और अन्य आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। Universal News के लिए Delhi से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट।